बहुत से किसान वीरों के सवाल हैं कि धान रोपाई के 20 से 25 दिन बाद खेत में चौड़ी पत्ती वाले और सकरी पत्ती वाले खरपतवार बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, तो इसके लिए कोई बेस्ट सॉल्यूशन बताओ। तो किसान वीरों, धान की फसल में सभी तरह के जो खरपतवार होते हैं उसके लिए हमें लेना है bispyribac sodium और साथ में ऑल मिक्स वाला सॉल्ट जो कि आता है metsulfuron methyl plus chlorimuron ethyl. इन दोनों को अच्छे से मिलाकर हमें स्प्रे कर देना है। और अगर आपको पिछले साल ऑल मिक्स का रिजल्ट नहीं मिला था तो फिर आपको क्या करना है कि जो यूपीएल साथी वाला सॉल्ट आता है पैराजोसल्फुरान इथाइल, इसको bispyribac sodium के साथ मिलाकर स्प्रे कर देने से जितने भी खरपतवार होंगे उनका पूरी तरीके से सफाया हो जाएगा। मगर ध्यान ये रखना है कि नॉमिनी गोल्ड की स्प्रे करते समय खेत में पानी नहीं होना चाहिए और स्प्रे करने के 2 से 3 दिन बाद खेत में पानी जरूर लगा देना है, क्योंकि पानी लगाने से ये दवा पूरी तरीके से एक्टिव हो जाती है। इसके अलावा 2-3 पॉइंट और ध्यान में रखने हैं जिससे आपको नॉमिनी गोल्ड, ऑल मिक्स या फिर यूपीएल साथी का रिजल्ट पूरा मिले। सो आप इस वीडियो को पूरा देखें। किसान वीरों, नॉमिनी गोल्ड की स्प्रे अगर हम 35 से 40 दिन की फसल पे करते हैं तो इसका रिजल्ट थोड़ा कम देखने को मिलेगा, क्योंकि 35 से 40 दिन की फसल के कल्ले काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं और फसल भी पूरे खेत को ढक लेती है। मतलब इस समय अगर हम नॉमिनी गोल्ड की स्प्रे करते हैं तो ये खरपतवारों पर बहुत कम जाती है और धान के पौधों में ज़्यादा जाती है। इसलिए नॉमिनी गोल्ड की स्प्रे हमेशा धान की फसल जब 20 से 22 दिन की होती है तब हमें कर देनी चाहिए, जिससे आपको नॉमिनी गोल्ड का पूरा रिजल्ट मिले। और इसके अलावा अगर हमारी फसल 45 से 50 दिन के ऊपर की हो जाती है तब हमें अपनी फसलों पर कोई भी हर्बिसाइड का स्प्रे नहीं करना है, क्योंकि अगर हम इस समय हर्बिसाइड का स्प्रे करते हैं तो सारी की सारी दवा धान की पत्तियों में रह जाती है, खरपतवारों पे दवा जाएगी नहीं, फिर फसल को नुकसान होगा, फसल पीली पड़ सकती है और फिर पैदावार में काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिलेगी। और भी बहुत सारे रीज़न हो जाते हैं, फिर फसल की पैदावार बहुत कम होती है। इसीलिए अगर हमारी फसल 40 से 45 दिन की हो जाती है और खरपतवार बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं तो फिर इस कंडीशन पे हमें निराई करवा के खरपतवारों को निकलवा देना है। और हर्बिसाइड की स्प्रे करते समय एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि जितने भी खरपतवार होंगे उनकी पत्तियों पर सीधे नॉमिनी गोल्ड की स्प्रे जानी चाहिए। जैसे कि नॉमिनी गोल्ड का स्प्रे खरपतवारों पर ही गिरना चाहिए, तब जाके आपको नॉमिनी गोल्ड का पूरा रिजल्ट मिलेगा। और स्प्रे करने के 2 से 3 दिन बाद खेत में फिर से पानी लगा देना है, जिससे पानी लगाने से जो ये दवा होती है ये जड़ों को पूरी तरीके से सड़ा देती है। और इसके अलावा भी नॉमिनी गोल्ड का और भी अच्छा रिजल्ट पाने के लिए हमें क्या करना है कि खेत में 4 से 5 दिन तक पानी को रोक के रखना है या फिर एक बढ़िया नमी बना के रखना है, जिससे हमें नॉमिनी गोल्ड का और भी अच्छा रिजल्ट मिले। और स्प्रे करते समय अगर खेत में पानी ज़्यादा होगा, खरपतवार पानी में डूबे होंगे, तो इस कंडीशन पे नॉमिनी गोल्ड का रिजल्ट नहीं मिलेगा। खरपतवार हमेशा पानी से बाहर होने चाहिए, नॉमिनी गोल्ड की स्प्रे खरपतवारों की पत्तियों पे जानी चाहिए, तब जाके हमारे खेत से जितने भी खरपतवार होंगे वो पूरी तरीके से साफ हो पाएंगे। और किसान वीरों, अकेली जो नॉमिनी गोल्ड होती है ये काम नहीं करेगी, इसके साथ हमें ऑल मिक्स या फिर जो यूपीएल साथी वाला सॉल्ट आता है ये जरूर डालना है। बाकी नॉमिनी गोल्ड की डोज रहेगी 100 एम एल प्रति एकड़ और जो ऑल मिक्स है इसकी डोज रहेगी 8 ग्राम प्रति एकड़। और जो यूपीएल साथी वाला सॉल्ट है तो इसकी डोज हमें लेनी है 40 से 50 ग्राम प्रति एकड़। बाकी आप ऐसे समझें कि जो हमने डोज बताई है वो 150 लीटर पानी के हिसाब से बताई है। इसके अलावा भी अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। धन्यवाद।